उत्तर प्रदेश के हरदोई के ग्राम हुसेपुर करमाया में एक अद्भुत बच्चे ने जन्म लिया है। बच्चे ने शाहजहांपुर के एक निजी अस्पताल में जन्म लिया है, जिसके दो मुंह, चार हाथ और दो पैर हैं, जिनका कमर का हिस्सा आपस में जुड़ा हुआ है, जिसको देखने के लिए हॉस्पिटल में लोगों का तांता लगा हुआ है। आपको बता दें कि हरदोई जिले के थाना बेहटा गोकुल क्षेत्र के अंतर्गत ग्राम हुसेपुर करमाया की रहने वाली एक मां के गर्भ से एक अद्भुत बच्चे ने जन्म लिया है, जिसका जन्म शाहजहांपुर के एक निजी अस्पताल में हुआ। हुसेपुर करमाया के रहने वाले यासीन की पत्नी शाहीन बेगम के अल्ट्रासाउंड होने पर जुड़वा बच्चे की पुष्टि हुई थी। लेबर पेन स्टार्ट होने पर घर वालों ने उनको शाहजहां के एक निजी अस्पताल में भर्ती करवा दिया, जहां पर शाहीन बेगम ने एक अद्भुत बच्चे को जन्म दिया, जिसके दो मुंह, चार हाथ और दो पैर हैं, जिसको देखने के लिए अस्पताल में लोगों का तांता लगा हुआ है। लोग इसको कुदरत का करिश्मा मान रहे हैं, तो कई लोग इसको दैवीय चमत्कार भी मान रहे हैं। इस बाबत अस्पताल संचालक डॉक्टर गौरव मिश्रा ने बताया कि इस प्रकार के बच्चे को कंजॉइंड ट्विंस कहते हैं। यह बच्चे आपस में जुड़े हैं। इन बच्चों के दो सिर, चार हाथ, दो पैर और नाभि और कमर का हिस्सा आपस में जुड़ा हुआ है। बच्चों की देखभाल जारी है और बच्चों की स्थिति अभी ठीक है। आगे बच्चों के सर्जन से राय लेकर आगे का इलाज किया जाएगा।
कल रात में एक बच्चे की ये अल्ट्रासाउंड में इनका जुड़वा बच्चों का था, ट्विंस थे। बाहर जब आए तब ये दो बच्चे आपस में जुड़े हुए थे। इसको सियामीज ट्विंस या कंजॉइंट ट्विंस बोलते हैं। तो इस बच्चे में दो सर हैं, चार हाथ हैं, दो पैर हैं, नाभि का एरिया कॉमन है और नीचे कमर का हिस्सा दोनों बच्चों का कॉमन है। आ, कोशिश करके बच्चों को रिवाइव कर लिया गया है। बच्चों की अभी स्थिति ठीक है। आगे बच्चों के सर्जन से बाहर के अस्पताल में, बड़े अस्पताल में राय ली जा रही है कि ऐसे में बच्चों के बचने की संभावना कितनी क्या रहेगी, वो हमें दोपहर तक पता चलेगी। अभी क्योंकि घर वाले बहुत गरीब हैं तो इनका फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रीटमेंट किया जा रहा है।
यासीन, यहाँ कैसे आए हो तुम, क्या हुआ?
यहाँ आए बच्चे को देखने के लिए।
अच्छा, फिर क्या हुआ?
फिर यहाँ आए और बच्चे मिले और फिर दो हैं और दो पैर हैं, दो पैर हैं और चार हाथ हैं।
कब भर्ती कराया था यहाँ?
कल नौ बजे के करीब शाम को।
अच्छा, इस टाइम पत्नी की हालत कैसी है तुम्हारी?
टाइम तो सही है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।